ये साल खतम होने को है और इस साल में आपने बहुत सारी कंपणियों की बहुत सारी लीथियम बैटरीयां देखी एक से एक फीचर आपको लीथियम बैटरी में देखने को इस साल में मिले और लीथियम बैटरी की कीमतों में भी एक प्रत्याशुत रूप से कमी आपको देखन आप ऐसी बैटरी दिखाने जा रहा हूं जो एक आम आदमी की जोट है और अगर आप अपने इंवर्टर में लीथियम बैटरी के साथ में सबसे बड़ी दिक्कत ही यह है कि नॉर्मल इंवर्टर पे आप लीथियम बैटरी नहीं लगा सकते हैं आज आपको बैटरी दिखाने वाला हूं वो बैटरी की समस्या का समिधान करने वाली है रात मार आप एर कंडिशनर भी चला पाएंगे अपने पूरे धर के लोड़ चला पाएंगे आप अपनी बिड्ली का कनेक्षन कच्टबाड़ा चाहें तो इस बैटरी को लगड़ा के बीगली का connection भी करवा पाएंगे तो complete detail आज आज आपको इस वीडियो में मैं 12V और 24V बैटरी की देने वाला हूं तो फैंट्स मुहन पीपर चोधरी और आप लोगों से रिकेस्ट आपनों को मेरे वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तर शेयर करें ताकि इस जानकरीकल आप जादा जादा लोग ले पाएं अभी तक भी अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या है तो चलिको सब्सक्राइब करना ना पूलें तो तो थेंट्स तीन तरीकी बैटरी आपको मार्केट में सब्सक्राइब को देखने पर मिलती हैं एक है 12V की बैटरी 24V या तो फिर 58V ये बैटरी में सब्सक्राइब बिखना वाली बैटरी है और जैसे लोगों के घर पे 12V चोल्त ये 48V परी बैटरे हैं तो फेंट सबसे पहले शुरू करता है 12V की बैटरी अब 12V की बैटरी एक बैटरी के इनवर्टर पे लगाई जाती है इंडिया में सब ज़्यादे बिखती है और सबस्यादा डिमांडिंग जो है वह भी 12V की बैटरी ही है तो अगर आपके घर पे नॉर्मल सोलर इनवर्टर बैटरी लगा है और आपने लेडशिट fossil भी रखला व 형ल जोगा है अब आपकी बैटरी का घ्राब होगे है तो आपको 12 volt की बैटरी लगानी पड़ेनी पड़े अब आपको टूबर या लगानी चाहें वह आप यוכ यह सामने देखके पहला तो यह देख लिज tabaurी का एप तो ट्यूबलर बैटरी और इस बैटरी में जो पहला अंतर है वो यह है कि यह 1500 AH की बैटरी जो जो नॉमल आपकी ट्यूबलर वाली 200 से लेके 200 AH की बैटरी होती है उस बैटरी से भी ज्यादा पाउफुल है अगर मैं लोड लिफ्टिंग की बात करूँ तो अगर आप 700 वाट घंटे का लोड चला रहे हैं तो इस बैटरी पे दो घंटे से जादा लोड चल जाएगा और अगर आप ट्यूबलर की 200 AH की बैटरी पे 700 वाट घंटे का लोड चलाएगे तो हुहां पे मात्र आपको एक घं अगर आपको घंटे से जादा बैटरी नहीं चलेगी अगर अपनी घंटे पे लोड है इस तरह के कि आपको घंटे लोड चलाने है तो इसकी लिए ये बैटरी अफेक्ट शॉलिशन हो जाती है अगर 12 वोल्ट 200 AH की बैटरी को चार्ज करने में आपकी बिजली लगेगी ती लेनी ची है बहुत सारे लोगों का ये सवाल होता है कि साब लीथियम बैटरी जो है वो बंप की तरह होती है फट जाती है तो फ्रेंट्स मैं आपको बताऊं लेड ऐसे बैटरी को चार्ज हो रही है और चार्जिं होते वक्त आपने उसके कोई भी स्पार कर दिया कोई भी वो समस्तिया ये है कि जो नॉमल इनवर्टर है उस नॉमल इनवर्टर पे आप लीथियम बैटरी नहीं लगा सकते है क्यों कि लीथियम बैटरी की ट्रोपर्टी और लेड असे बैटरी की प्रोपर्टी दोनों अलग अलग होती है और आपका जो इनवर्टर है उसको नहीं तो मतलब इस बैटरी के जो परामिटर्स हैं, चार्जिंग परामिटर्स हैं, उस लेड़सेट बैटरी के परामिटर्स हैं, हम लोगों ने मैच करा दिये हैं, इसलिए अगर आपके पास में MPPT वाला, आप घर से समझ लीजेगे, अगर आपके पास में MPPT वाला Solar PCO है, जिस इसके अंदर कस्तमाइजेशन उतलब्द है, कस्तमाइजेशन क्या होता है, जिसमें बटन आगे दिये हुए हैं, और बटन से आप थोड़ा उसकी सैटिंग क्लस माइनस कर सकते हैं, तो आप ये वाली बैटरी अपने एक्जिस्टिंग इंवर्टर पर भी लगा सकते हैं, ये पहली बार हम लोगों इस तरह की बैटरी बनाई है, कि जिस बैटरी को आप मैटी इंवर्टर पर सकते हैं, वीडियो को आप कहीं से भी स्किपना करें, पूरा देखें, सारे मॉडल्स दिखांगा, लोड टेस्टिंग के लिए इंवर्टर भी लगवा है, लोड भी आप मतलब समझिए कि जरासा आप साइज देख रहे हैं, साइज की अगर मैं बात करूं आपसे, तो 200 mm x 270 mm x 300 mm का साइज है, इतना छोटा सा कॉम्पेक्ट सा साइज है, तो आप घर के किसी भी पोने में इस बैटरी को रख सकते हैं, कोई हांब कोई ग्यास इस बैटरी से र 6V की यह 1500H की बैटरी है, और जो आपने अभी एग्जिस्टिंग 1200H की 12V की बैटरी देखी इस बैटरी से एक जस्ट अबल है, तो दो बैटरी वाले इनवर्टर के लिए यह एक परफेक्ट बैटरी है, और इस बैटरी की अगर मैं आपको आसियत एक बोलू, कि अगर आप आपके पास में सूलर का इनवर्टर एर कंडिशनर लगा है, तो आप पूरी रात इस बैटरी से, अगर यह बैटरी शाम के टाइम आपने फुल चार्ज कर दी, तो रात मारे यह बैटरी इतनी पावफुल है कि आपके सूलर एर कंडिशनर को अपने बैक पर चला सकती है, अब इसका मतलब यह नहीं है कि हर परिस्तिति में चला सकती है, तो कुछ परिस्तितियां एक्स्थिए हो सकती है, जैसे कि अगर आपका रूम साइज बहुत बड़ा है, ला तो से बहुत जादा है, उस ताइम को छोड़ के, जो नॉमल सूलर एर कंडिशनर होते हैं, यह इस बैटरी पे आप रात बर एर कंडिशनर क्ला सकते हैं, अब बाकी दिन लोगों को एर कंडिशनर नहीं चलाना है, यार रात में ऐसा है कि उनका एक्क्रीच चलना है, एक दो गहते उनका एसी चलना है, और लाइटिंग और अख्य के लोड़ है, तो यही बैटरी आप अच्छे से लीटिं बैटरी ये साथ में काम नहीं करते हैं, तो मैं इसलिए पीडर और इंवर्टर पे इस बैटरी को रिखमन नहीं कर रहा हूं, आप MPPT इंवर्टर पे ही इस बैटरी को लगाएं, अब फैर्ट से एक इंवर्मिशन में आपको और देदू, कि नेक इस टेक्लोजी का बिजिस करना है, बारे गुट की नह्मल बैटरी से लेकर वह साथ सो गो तक की निठ्यम फॉसफेट की सारी बैटरी बनाते हैं, अगर आपको ऐसे बिजिश की तलाश में हैं जिसमें आप अपने नाम से बैटरी लिजिए आना चाहते हैं, आपको पैटर आप अपने नाम से भी बनवा सकते हैं, ज्यादा जनतारी के लिए इस वीडियो के डिस्क्रेप्शन में में अपने सेल्स वनीजास के नंबर दिये हुए हैं, आप उन लोगो को पॉटक करके फ्रंचाइजी की पूरे मोडल की दनतारी दे सकते हैं, तो आप यह देखें, कि यह देखें, यह देखें, यह देखें, यह देखें, यह 1.2 kW के इंवर्टर है, और इंडिया में 12 वोल्ट में इस से पॉफुल इंवर्टर आपको पोई नहीं मिलेगा, इस इनवर्टर एक लोड का पूरा लोड एक बैटरी से लिफ्ट कर सकता है, और अगर आपने इस बैटरी के वोल्टेज कितने डिले से डाउन होता है, तो आप यह देखें, 870W, 880W, 50W का लोड चला है, मैं आपको सामने रिखा हूँ, दो 220W के बलब ने, और एक जो हीट गन है, जो चला ही हुई है, 12 वोल्ट के इंवर्टर पे आप मैसिनल इतना ही लोड चला सकते ह जैसे कि आपको कोई पंप लगा है, या तो फर आपको कोई प्रैस करनी है, तो उस टाइम पर आपको कोई प्रैस करनी है, तो उस टाइम पर आपको कोई प्रैस करनी है, तो उस टाइम पर आपको प्रैस करनी है, तो पुल आराम से प्रैस भी कर पाएंगे, और अपने बाक आपको इतनी बड़ी वरुंटी इस बैटरी पर मिल लेगे तो आपको कोई टैंशन वाली बात ही नहीं है एक बार आपका पैसा लगा तो लगएगा लिधियम बैटरी सी महगी तो हुपी है आप लाइफ में हर रोज की आपकी जो पावर सेविंग्स हो रही है उसमें अगर आप पावर करेंगे तो आप आएगे कि मात्र पास साल में ये आपका बिजली का बिल इतना बचा देगी बैटरी कि ये बैटरी अपनी कीमत निकाल देगी किवल बिजली के बिल बचाने में और आप समझें के 15 साल तो कंपनी तो वरुरू कर रही है और लाइफ की बात साइंस है और साइंस कभी मजाप नहीं होता है रही बात हमारी बहुत सारी लोग करते हैं कि साप कंपणी रहेगी नहीं रहेगी 15 साल में तो कंपणी का ही पता नहीं है तो आप ये समझें कि 17 साल होगे हमें इस इंडस्टी में तो कोई दिख्था नहीं होई तो आने वाले तो आपकी ये सोचिए कि यह बेटरी यह साहत है और अपकी लेटरी परसंट नहीं चलेगी और आपके लेटरी ज़ेंगे तो आप ठाईगे एक और स्वेट गूगल करें तो आप पाएंगे एक इए डूमेस्टिक लोड की अगर हम लोग बात करें, अरों एक चार डिस्चार्ज की भी बात करें, तो भी ये बैटरी बेटरी तो बहुत आराम से निकाल देगी, पर निकाल देगी, और जैसे लेड़ असे बैटरी के साथ में बैक आप अप अपर प्रोमाइज कर जाते हैं, तो भी फ्रक नहीं परता अगर उस तारह बात करें, तो फिर पता नहीं बैटरी के लेगी, और ये जो मैं आपको बोलना हूँ या गूगल कर सकते हैं, मेरी बात बिल्कुल ना सुने, आप गूगल कर लेंगे, लिथियम फॉस बैटरी को समझ लेंगे, तो आपको समझ आएगा, कि मैं जो बोलना यह समतार इंबर्टर है के 26-27W का भी लोड़ लेट सकते हैं, तो अगर आपके घर देखकनका एर-कंडिशनलर लगा है, यह 5 सिटार टेकलोजी का आप वो भी इसके चला सकते हैं, गर लोडूस इस पर चला सकते हैं, फ्रीज, फूलरном का विटेशनलराइके जोड़ लोड तो जबी भी हम लोग हाई लूड की बात करें तो हाई लूड पे हमेशा लीथियम फॉस्टेट की बैटरी लैड असिड बैटरी की तुल्ना में चार से पांच गुना भी जादा बैकप डिलीवर कर जाती है इसलिए आपको लीथियम बैटरी पे स्विच करना चाहिए और अगर मैं आपको साइज वाई बताओं तो आप यह देखें के डेड़ सो एच की जो क्यूलर की बैटरी होती है चार लगबाग इतना बैकप यह अक आप मेरे सामें देख रहे हैं तो आपको अगर यह दिस्प्ले चीए यह भी मिल जाएगा इस तरह का डिस्प्ले चीए भी मिल जाएगा अभी कमपणी कुछ और भी हम लोग अपने कुछ वर्जन बना रहे हैं और भी मह सारे फीचर मिल जाएंगी और उन सब की जूरूत तो आपको नेहिं है क्यों आपको द encontramos को कि आपको जो इनवेटर है और हुआपका इनवेटर है तो इन वेटर में फीचर होन एकर अगर भी वो्त जाएंगे दिशूरी आप लिजीए लिगा इस रूफ़न टफ बैटरी को बनाते हैं कि इस बैटरी में पभी कोई में अब लद लेखना है तो आप यह देखें तो आप ये प्रैंट लेख रहे हैं तो धूल चार्ज आइए पूरा 3 kW का लोड आप इस बैडररी से लिए सकते हैं कि घंटे का अगर अगर आपका ओड़ दो आसके डिकवाटे मना है दो तो श्हां दो ज़ा सकते हैं करीब आठ गंटे तक आप इस बैटरी से अपने पूरे जो चार्सवाट की लोड है वो चला पाएंगे तो राधवार आपको बिजली की जूती नहीं है बिजली ना है कोई दिक्कत नहीं आपके बाकी सारे लोड जो है वो चलते रहेंगे लोड जो है वो आप देखें कंटीडू लोड चला है ताइम हो गया है बैटरी अपना 33.4 वोड पर बहुत आसानी से चल लही है तो आप बात कलने प्राइस की कि इन बैटरियों की कीमत की आपको बूलू तो इस बैटरी की कीमत है मात्र 38,000 प्लस GST अब GST डिपेंड करता है अगर आप इस बैटरी को ले रहे हैं तो 12 परसेंट है और अगर आप आप नहीं ले रहे है तो 18 परसेंट है और 38,000 प्लस दूना आप कल लिजेगा चेटर हजार रुपे हो इस बैटरी की कोस्ट है चेटर हजार प्लस GST में आपको यह वाली बैटरी मिल जाएगी अब मिल आप यह वाली जो बैटरी है उसको परचीज कर सकते हैं